सबसे सेफेस्ट अपने सेगमेंट की ये कॉम्पैक्ट सेडान है। वो रिफ्लेक्टर बेस्ड हेडलैम्प मिल जाता है, मतलब सबसे प्रैक्टिकल बूट स्पेस देखा जाए तो वो tigor का ही है। काफी हैवी डोर पैनल्स मिलते हैं, तो ऐसा कुछ वेलकम करता है instrument cluster. Steering mounted controls मिल जाते हैं, 24 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज मिला है। साउंड क्वालिटी एकदम टॉप क्लास की मिलेगी। गोल्ड ग्लव बॉक्स मिल जाता है, दोनों के दोनों रिमोट की अपने को मिल जाती है। देखिए लेग रूम मुझे कितना बढ़िया मिल रहा है। बीएचपी जो है ना पहले से इंक्रीज हो गई, मतलब पावर अपने को ज्यादा मिल रहा है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं nitin ghule और सामने आप देख रहे हैं tata tigor। अब ये जो है tata tigor का पर्टिकुलर XZ वेरिएंट है यार, कॉम्पैक्ट सेडान सेगमेंट में आती है अपनी tata tigor। और साथ में इसकी सेफ्टी रेटिंग्स की बात करें ना तो इसमें आपको 4 स्टार सेफ्टी रेटिंग मिल जाती है ग्लोबल एनकैप क्रैश टेस्ट की, मतलब अपनी सेगमेंट की ये सबसे सेफेस्ट कार है। तो अगर आपका tata tigor लेने का प्लान है तो ये वीडियो आपके लिए। अगर ये वीडियो आप पूरा देख लेंगे तो आपको दूसरा वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि सारी चीज़ें आज अपन डिटेल में देखने वाले हैं। Interior, Exterior, वॉक अराउंड और इसका जो ऑन रोड प्राइस है, सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। सबसे पहले प्राइसिंग की ही अपन बात कर लेते हैं। एक्स शोरूम प्राइस की बात करें, XZ वेरिएंट है tigor का, तो ये आपको 7,24,000 में एक्स शोरूम आ जाती है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो ये आपको 8,31,000 में ऑन रोड आ जाती है। और ये जो प्राइसिंग है Balaghat सिटी Madhya Pradesh की है। और इस वक्त अपन है Sunil automotives Tata showroom Balaghat में। तो इनकी सारी जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगा, कॉल करके या विजिट करके आप सारी डिटेल्स ले सकते हैं। वॉक अराउंड से सबसे पहले अपन स्टार्ट करेंगे। अब देखिए फ्रंट प्रोफाइल जो है काफ़ी बढ़िया फ्रंट प्रोफाइल के साथ में आती है अपनी tigor। रोड प्रेजेंस काफ़ी बढ़िया आपको मिलने वाला है। अब इसके ओवरऑल विड्थ की अगर बात करें तो 1677 mm की इसमें विड्थ मिल जाती है। सेंटर में अगर देखें तो tata का लोगो मिल जाता है। ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में अपने को फ्रंट जो ग्रिल है वो मिल जाती है। अब देखिए यहाँ पे आपको एकदम क्रोम की स्ट्रिप मिल रही है थ्रू आउट इसके फ्रंट में। अब इसके अगर हेडलैम्प्स की बात करें तो देखिए यहाँ पे अपने को रिफ्लेक्टर बेस्ड हेडलैम्प मिल जाता है। साइड में टर्न सिग्नल्स दिए हैं और नीचे अपने को फॉग लैम्प्स भी मिल जाते हैं। अब साइड में देखिए सराउंडिंग इतनी बढ़िया क्रोम से बिल्कुल इसमें गार्निश करी हुई है। अब टॉप मॉडल में यहाँ पे अपने को एलईडी डीआरएल्स मिल जाते हैं, लेकिन ये देखिए ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में दिया है, मतलब खाली जो जगह है ना उसको भी प्रॉपर एक टच मिलने वाला है। तो चलिए फ्रंट प्रोफाइल से कुछ ऐसे लुक्स आते हैं अपने tata tigor के। अब साइड प्रोफाइल में जैसे अपन जाते हैं, देखिए इस साइड से देखते हैं अपन क्रीजेज वगैरह देखिए कितनी बढ़िया, मतलब कॉम्पैक्ट सेडान में सबसे स्टाइलिश अगर बोला जाए तो वो आपको tata tigor ही मिलने वाली है। साथ में सेफ्टी लेवल्स भी एकदम हाई है। अब देखिए व्हील्स की अगर बात करें तो इसमें आपको 175 65 R fourteen, fourteen inch के इसमें आपको व्हील्स मिल जाते हैं। स्टील रिम्स है लेकिन ऊपर से अपने को व्हील कवर्स भी मिल जाते हैं। फ्रंट में अपने को डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं और रियर में मिल जाते हैं अपने को ड्रम ब्रेक। तो ये इसके ब्रेकिंग का सेटअप है। अब देखिए ORVM जो है ना अपने को ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में मिल जाता है। टर्न सिग्नल्स इसमें इंटीग्रेट किए हुए हैं। अब ये जो ORVM है ना इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है, फोल्डेबल का ऑप्शन इसमें अपने को नहीं मिलता। तो देखिए साइड प्रोफाइल से कुछ ऐसे लुक्स निकल के आते हैं अपने tata tigor के।
अंडर फोर मीटर ये कार है और जो स्पेस मैनेजमेंट है ना यार, वो काफ़ी बढ़िया मिलने वाला है इसमें आपको। ओवरऑल अगर इसके लेंथ की बात करें उनचालीस सौ तिरानवे एम एम इसकी ओवरऑल लेंथ है। विड्थ मैंने आपको बता दिया। अब इसकी ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 170 एम एम का इसमें अपने को ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, काफ़ी इनफ है और साथ में इसको काफ़ी कैपेबल भी बनाता है। तो ये हो गया साइड प्रोफाइल अपना कंप्लीट। व्हील बेस की बात करें तो इसमें आपको 2450 एम एम का व्हील बेस मिल जाता है। इंटीरियर स्पेस भी काफ़ी बढ़िया मिलने वाला है और वो भी अपन अंदर जाके चेक करने वाले हैं। तो साइड प्रोफाइल कंप्लीट होती है। अब देखिए यहाँ पे भी आपका जो बी पिलर है ना पूरा ब्लैकड आउट किया हुआ है। अब साइड में अपने को मिल जाता है fuel filler cap. Fuel tank capacity की बात करें तो 35 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है। माइलेज जो है ना पहले से काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो गया है, 90 से 20 के एम पी एल का माइलेज मिल जाता है, लेकिन उससे ज़्यादा का ही ये परफॉर्म कर दिए। एम आई डी में मैं आपको बताता हूँ यार, आप देख के बिल्कुल भी हैरान हो जाओगे कि यार इतना माइलेज भी अपना tigor दे सकती है क्या। अब रियर साइड में अपन आते हैं तो देखिए पावर एंटीना मिल जाता है, ऊपर अपने को हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिल जाता है और ये भी जो है ना ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में मिल जाता है। अब सेंटर में अगर देखें तो tata का लोगो मिल जाता है, क्रोम की एक ब्रॉड स्ट्रिप मिल जाती है, tigor की बैजिंग मिल जाती है, नीचे अपने को दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं, क्रोम की एक स्ट्रिप नीचे भी है यार, मतलब प्रीमियम टच जो है ना बहुत बढ़िया मिलने वाले हैं। उसके नीचे अपने को दो रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं देखिए, और रिवर्स पार्किंग जो लैंप है ना यहाँ पे मिलने वाला है। अब टेल लैंप्स की अगर बात करें तो देखिए ये पूरा एलईडी सेटअप है यार, साइड में टर्न सिग्नल्स दिए हैं और रिवर्स पार्किंग लैंप अपने को सिंगल मिल जाता है। अब रियर प्रोफाइल से देखें तो कुछ ऐसे लुक्स आते हैं अपने tata tigor के XZ वेरिएंट के। अब इसमें अपने को जो बूट स्पेस है ना यहाँ पे एक रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है, इसको जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए रिक्वेस्ट सेंसर मिलता है, दो लाइट मिल जाती है और बूट स्पेस जो है ना क्लास लीडिंग मिलने वाला है यहाँ पे, और बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल है। मतलब सबसे प्रैक्टिकल बूट स्पेस देखा जाए कॉम्पैक्ट सेडान में तो वो tigor का ही है। साइड में अपने को हिंजेस मिल जाते हैं, अंदर का पूरा स्पेस अपन यूटिलाइज कर सकते हैं। बूट स्पेस कितना है, 419 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। बहुत बड़े बड़े बैग्स जो है ना इसमें ईजिली आने वाले हैं। और अंदर अगर देखें तो स्पेयर व्हील जो है वो नॉर्मल स्टील रिम मिलता है, लो स्पीड का टायर, तो इतना कुछ मिल जाता है। तो चलिए इसको यहाँ से कर देते हैं बंद। तो रियर प्रोफाइल कंप्लीट होती है। अब साइड प्रोफाइल में अपन आते हैं तो देखिए अपने को एक बैज मिल जाता है 50 लैक्स कार का, जो tata अपनी हर कार्स में दे रहा है। अब इस साइड अगर अपन आते हैं तो रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है और ये देखिए हैंडल जो है ना इसमें भी क्रोम मिल रहा है, मतलब प्रीमियम टच हर जगह फील होगा आपको। तो Exterior के सारे जो Features थे ना अपन ने देख लिए। अब चलते हैं इंटीरियर में और देखते हैं वहाँ पे अपने को क्या क्या Features मिल जाते हैं XZ वेरिएंट में। डोर पैनल ओपन कर लेते हैं। यार काफ़ी हैवी डोर पैनल्स मिलते हैं क्योंकि जो सेफ्टी है ना वो समझ में आती है, क्योंकि बिल्ड क्वालिटी बड़ी तगड़ी मिल जाती है। अब देखिए डुअल टोन में अपने को डोर पैनल मिल जाते हैं, ये सॉफ्ट टच मिल रहा है, चारों पावर विंडो के बटन्स मिल जाते हैं, बॉटल होल्डर और स्पीकर का ग्रिल। स्पीकर्स इसमें अपने को टोटल चार मिल जाते हैं और दो मिल जाते हैं ट्विटर। तो ये इसके साउंड का सेटअप है। अब सीट्स की अगर बात करें तो देखिए फैब्रिक अपहोल्स्ट्री मिल रही है, लेकिन यार कुशन और कंफर्ट बड़ा इसका अपने को तगड़ा मिलने वाला है। ऊपर एडजस्टेबल अपने हेडरेस्ट मिल जाते हैं और अंदर अपन बैठ जाते हैं और देख लेते हैं कि अंदर में क्या क्या कमाल है इसके। तो ऐसा कुछ माहौल मिल जाता है अपने को इंटीरियर में। टीटी को बंद कर देते हैं, अब गेट को भी अपन कर देते हैं बंद, तो ये हो गया। अब सबसे पहले स्टीयरिंग व्हील की बात करें, अच्छा यहाँ पे पुश स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाता है, तो इसको अपन एक बार क्लिक करते हैं तो ऐसा कुछ वेलकम करता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। पूरा का पूरा डिजिटल दिया हुआ है। सबसे पहले ये देख लेते हैं क्योंकि ये लॉक था तो ये हो गया। अब यहाँ पे अपने को सेंटर में tata का लोगो मिल जाता है, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स मिल जाते हैं टेलीफोनिक के और अपने जो मल्टीमीडिया है उसके कंट्रोल्स। अब इसके एडजस्टमेंट की बात कर लेते हैं तो टिल्ट मिल जाता है, टेलीस्कोपिक का ऑप्शन इसमें आपको नहीं मिलता। लेफ्ट साइड में मिल जाते हैं अपने वाइपर के कंट्रोल्स और बिल्कुल मैनुअल है। और राइट साइड में अगर देखें तो अपने को हेडलैम्प्स के कंट्रोल मिल जाते हैं, जो कि ये भी मैनुअल है। अब इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो डिजिटल दिया हुआ है पूरा का पूरा। लेफ्ट साइड में टैकोमीटर मिल जाता है, सेंटर में एमआईडी और राइट साइड में फ्यूल गेज और टेम्परेचर गेज। जनरली यही स्पीडोमीटर अपने को बहुत सारी कार्स में देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे क्या कमाल है, सेंटर में अपने को स्पीड दिखाएगी डिजिटल में, यहाँ अगर देखें तो रेंज दिखा रहा है, ओडोमीटर दिखा रहा है। और अब बात आई ना एकदम कमाल की, एक ट्रिप हुई है 173 किलोमीटर की और 24 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज मिला है। मतलब यार ज़बरदस्त माइलेज परफॉर्म करी है tigor ने और आप सामने देख ही रहे हैं। ट्रिप ए हो गया, ट्रिप बी हो गया, ओडोमीटर, तो इतने कुछ Features मिल जाते हैं। अब रिफाइनमेंट चेक कर लेते हैं, क्योंकि अब जो न्यू बी एस 6.2 के जो नॉर्म्स आए ना उसके बाद रिफाइनमेंट लेवल भी जो है ना काफ़ी तगड़ा हो गया इसका। तो ये मैंने क्लच प्रेस किया और ये अपन ने दबाया वो स्टार्ट स्टॉप का बटन। तो देखिए यार कोल्ड स्टार्ट है अभी, लेकिन रिफाइनमेंट बहुत ज़बरदस्त इंप्रूवमेंट आया, क्योंकि मेरे पास भी tigor है यार, काफ़ी बढ़िया रिफाइनमेंट जो है ना इसका हो गया है। गियर नॉब में भी फील नहीं हो रहा है और अपने जो ये स्टीयरिंग व्हील है ना इसमें भी मुझे फील नहीं हो रहा। तो काफ़ी बढ़िया आपको इसमें रिफाइनमेंट लेवल मिलने वाला है, पहले से काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो गया है। अब एसी को कर लेते हैं अपन ऑन, तो ये हो गया एसी ऑन। तो यार कूलिंग भी जो है ना स्टार्टिंग से काफ़ी बढ़िया मिलने वाली है, मतलब जो कूलिंग है ना अपने को tata की हर कार में बड़ी ज़बरदस्त मिलती है। डैशबोर्ड की बात करें तो ये ग्रेनी फॉर्म में दिया है, डुअल टोन में ये भी मिल जाता है। एसी के अपने को यहाँ पे वेंट्स मिल जाते हैं, सेंटर में हैजार्ड का बटन और कैपेसिटिव टच वाला अपने को यहाँ पे इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है। लेकिन ये नॉर्मल नहीं है म्यूजिक सिस्टम, ये है हरमन पावर्ड, मतलब साउंड क्वालिटी एकदम टॉप क्लास की मिलेगी। साथ में चार स्पीकर और दो ट्विटर का सेटअप मिल रहा है। ब्लूटूथ से कनेक्ट कर सकते हैं इसमें और अपने जो कॉलिंग के फंक्शन है ना और म्यूजिक आप यहाँ से प्ले कर सकते हैं और कॉलिंग के भी फंक्शन अपन इससे यूज़ कर सकते हैं। नीचे अपने को फॉग लैम्प का बटन लॉक करने के लिए और बूट अनलॉक करने का ऑप्शन भी मिल जाता है। मैनुअल एसी कंट्रोल्स मिल जाते हैं, 12 वोल्ट का पावर सॉकेट और यूएसबी कनेक्टिविटी। यहाँ पे थोड़ा स्पेस मिल जाता है, काफ़ी एरी फील होता है यार, मतलब इसका जो डुअल टोन वाला जो इंटीरियर है ना मुझे पर्सनली बहुत बढ़िया लगता है। आपको कैसा लगता है प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। 5 स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स मिल जाता है, इसमें अपने को रिवर्स पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं, कैमरा इसमें आपको नहीं मिलता। पीछे अपन आते हैं तो हैंड ब्रेक मिल जाता है, दो कप होल्डर्स मिल जाते हैं और यहाँ पे एक 12 वोल्ट का पावर सॉकेट भी मिल जाता है, है ना ज़बरदस्त। अब यहाँ अगर देखें तो ग्लव बॉक्स भी काफ़ी डीप है और ये जो है ना कोल्ड ग्लव बॉक्स मिल जाता है। ऊपर सेट आईआरवीएम अपने को डे नाइट मैनुअली एडजस्टमेंट के साथ में आता है, यहाँ पे माइक मिल जाता है और इस साइड अगर देखें तो वैनिटी मिरर यहाँ नहीं मिलता। तो ये हो गया, Features अपन ने सारे देख लिए। अब सीट की बात करें तो यार काफ़ी कंफर्टेबल सीट्स है tata tigor की, मतलब लॉन्ग ड्राइव में जो है ना काफ़ी कंफर्टेबल ये रहने वाली है। नीचे एबीसी पैटर्न में तीन पेडल्स मिल जाते हैं क्योंकि मैनुअल ट्रांसमिशन है, तो इतना कुछ मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं सेफ्टी Features की। तो दो एयरबैग्स मिल जाते हैं फ्रंट में, एबीएस मिल जाता है, ईबीडी मिल जाता है, साथ में अपने को सीएससी मतलब कॉर्नर स्टेबिलिटी कंट्रोल। तो सेफ्टी एकदम टॉप क्लास की है क्योंकि चार सितारे भी चमक रहे हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी के सेफ्टी में, मतलब ग्लोबल एनकैप क्रैश टेस्ट के। तो ये हो गया। अब चलते हैं रियर सीट में और देखते हैं वहाँ पे क्या क्या Features मिल जाते हैं और कितना कंफर्ट मिल जाता है। तो ये अपन कर लेते हैं, ये हो गई सीट एडजस्ट, ये मैं हमेशा भूल जाता हूँ। तो यहाँ पे अपने को मिल जाता है जो ओ आर वी एम है ना उसको कंट्रोल करने के लिए बटन। तो ये हो गया। अब ये देखिए यार क्रोम का यहाँ पे भी सराउंडिंग है, मतलब प्रीमियमनेस का पूरा ध्यान रखा है tata ने। तो इसको अपन करते हैं ऑफ और चलते हैं रियर सीट में। चाबी मैंने नहीं दिखाई क्या आपको? देखिए दोनों के दोनों रिमोट की अपने को मिल जाती है। Features की बात करें इसमें तो देखिए lock, unlock, follow me headlamp और बूट अनलॉक करने का ऑप्शन मिल जाता है। दोनों के दोनों रिमोट की मिल रही है अपने को और पीछे tata का लोगो मिल जाता है। तो चलते हैं अब रियर सीट में और वहाँ पे देखते हैं क्या क्या चीज़ें मिल जाती हैं। डोर पैनल की बात करें तो देखिए पावर विंडो का बटन मिल जाता है, नीचे बॉटल होल्डर और स्पीकर का ग्रिल। अब सीट्स की अगर बात करें तो देखिए काफ़ी बढ़िया सीट्स अपने को मिल रही है रियर सीट, और जो हेडरेस्ट है ना वो फिक्स्ड है लेकिन काफ़ी हाई पोजीशन में है तो उसका कोई इशू नहीं है। अब बैठ के अपन देख लेते हैं। तो ये अपन आ गए हैं रियर सीट में। देखिए लेग रूम मुझे कितना बढ़िया मिल रहा है। तो रियर सीट में देखिए यार काफ़ी बढ़िया मुझे लेग रूम मिल रहा है। अंडर थाई सपोर्ट की बात करें तो यार वो भी काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल ये सीट है, बहुत बढ़िया अंडर थाई सपोर्ट मिल रहा है। नीचे भी काफ़ी बढ़िया स्पेस है। अब जो मेरी हाइट है फाइव नाइन है और मेरे हाइट के अकॉर्डिंग ये जो सीट है ना एडजस्ट है, तो काफ़ी बढ़िया स्पेस मुझे मिल रहा है। और देखिए सीट काफ़ी वाइड मिल जाती है, तीन पैसेंजर इजीली बैठ के यहाँ ट्रैवल कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। अब इस साइड अगर देखें तो अपने को बॉटल होल्डर मिल जाता है और नीचे आपको जो माइनर सा हम्प है ना वो देखने को मिल जाएगा। अब अपने को जो कैबिन लाइट है यहाँ पे मिल जाती है जो कि एलईडी है। अब रियर सीट से फ्रंट डैशबोर्ड कुछ ऐसा दिखता है tata tigor के XZ वेरिएंट का। तो यार Features काफ़ी बढ़िया मिल रहे हैं और साथ में जो कंफर्ट मिल रहा है ना यार वो भी काफ़ी बढ़िया आपको मिल जाएगा tata tigor के अंदर। तो चलिए अब रियर की सारी चीज़ें अपन ने देख ली है, अब चलते हैं इसके इंजन बे की तरफ और वहाँ पे जो है ना मेन जो बदलाव है ना वो आपको देखने को मिल जाएगा, क्योंकि रिफाइनमेंट के साथ में पावर भी अब पहले से इम्प्रूव हो गई है, तो वो अपन देख लेते हैं। उसके लिए यहाँ पे ये देखिए, इसको आप जैसे पुल करेंगे तो इंजन पे ओपन हो जाएगा।
तो ये है tata tigor का 1.2 लीटर का थ्री सिलेंडर पेट्रोल इंजन। अब यार इसकी पावर की बात करें तो ये अट्ठासी बी एच पी का अपने को मैक्सिमम पावर देता है, साथ में 113 एन एम का टॉर्क। मतलब बी एच पी जो है ना पहले से इंक्रीज हो गई, मतलब पावर अपने को ज़्यादा मिल रहा है। अब रिफाइनमेंट जो है इस कार का काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो गया है, साथ में जो माइलेज है ना वो भी कहीं ना कहीं इंप्रूव हो गया है। A B S E B D की यहाँ पे यूनिट मिल जाती है, ऊपर अपने को एक्स्ट्रा इंसुलेशन मिल जाता है। तो देखा आपने tata tigor का जो XZ वेरिएंट है उसमें Features तो यार बड़े ज़बरदस्त मिल जाते हैं, साथ में जो रिफाइनमेंट है ना वो भी अब काफ़ी इंप्रूव हो गया है। अब साथ में जो माइलेज है वो कहीं डिस्टर्ब नहीं हुआ है, पहले से और ज़्यादा इंप्रूव हो गया है। तो मुझे लगता है सारे जो डाउट्स थे आपके क्लियर हो गए होंगे। अब कुछ रह गया होगा ना तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, उसका जो आंसर है मैं जल्दी से जल्दी देने की कोशिश करूँगा। प्राइसिंग इसकी मैं एक और बार आपको बता देता हूँ। एक्स शोरूम प्राइस की बात करें, XZ वेरिएंट है ये, तो ये आपको सात लाख चौबीस हज़ार में एक्स शोरूम आ जाती है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो ये आपको आठ लाख इकतीस हज़ार में ऑन रोड आ जाती है। और ये जो प्राइसिंग है Balaghat सिटी Madhya Pradesh की है। तो चलिए वीडियो में रखते हैं इतना ही। कैसा लगा वीडियो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा, कार अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। Thank you so much. जय हिंद।